है, ब्रोमीन लेना है और कंसंट्रेटेड KOH का सोल्यूशन लेना है। एंड आफ्टर क्या होगा, जो आपका अमाइड होगा ना बच्चा, वो आपके Amines में कन्वर्ट हो जाएगा। कि देखेंगे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस क्या होता है। सो अगर एक Amines का ग्रुप, प्राइमरी Amines का ग्रुप चाहे कंजुगेटेड एसिड्स बनता है, वही आपको बताता है कि ये चीजें क्या है, कितनी ज्यादा स्टेबल है या फिर कितना अच्छा बेस है।
कर ले तो जो आपका
जैसे आपको, अगर मैं आपको कंजुगेटेड एसिड्स बना के दिखाऊं तो क्या। हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? I think आप अपनी लाइफ में बहुत ही मस्त होंगे और A2zpracticals को जरूर वॉच आउट कर रहे होंगे, क्योंकि बच्चों इस पे आपके फिजिक्स केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल्स और लेक्चर सीरीज स्टार्ट हो गए। सो बच्चों मैं आपको बता दूं कि मैंने आपका 12th Chemistry का चैप्टर नंबर 13 amine स्टार्ट कर दिया था और बच्चा दो पार्ट, दो पार्ट मैंने ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया था और बहुत ही मजे से हम लोगों ने दोनों पार्ट्स को पढ़ा था। सो चलो बच्चों आज हम अपना स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 3 और पार्ट नंबर 3 बहुत ही धमाकेदार वीडियो होने वाला है, क्योंकि हम इसमें कुछ ऐसी बेसिक्स प्रॉपर्टी और रिएक्शंस पढ़ने वाले जो डायरेक्टली आपके बोर्ड एग्जाम में यहां से कंफर्म होते हैं। तो चलो हम अपना स्टार्ट करते हैं आज अब अपना पार्ट नंबर 3 और पार्ट नंबर 3 में बच्चा हम फर्स्ट देखेंगे हमारा पहला reaction, that is by Hofmann degradation reaction. अब देखो बच्चा, ये हॉफमैन जो डिग्रेडेशन रिएक्शन से ये कई सारे नाम से पूछा जाता है, हमें इसके सब नाम नेमिंग जो है ना वो पता होने चाहिए। तो कौन कौन से इसके नेमिंग्स और क्या क्या हमें पता होना चाहिए, आप बस यहां पे देखिए। ओके देखिए यहाँ पे देखो, इसके एक इसका नाम होता है हॉफमैन रीअरेंजमेंट, दूसरा होता है हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन और तीसरा नाम होता है इसका बच्चा हॉफमैन हाइपोब्रोमाइड डिग्रेडेशन। मतलब ये किसी नाम से भी आ सकता है, आपको बस अगर डिग्रेडेशन याद है तो आप फटाक से कर लोगे इस रिएक्शंस को। तो चलो हम इस रिएक्शंस को स्टार्ट करते हैं और पहले इसके कुछ थियोरेटिकल चीजें देख लेते हैं कि आपको थियरी में क्या-क्या लिखनी होती है। ओके बच्चा, चलो यहां पे हम देख लेते हैं, that is our first theory की when reaction is carried out by warming the amide with bromine and concentrated aqueous solution of KOH to form primary amines. आपको नहीं समझा होगा, लेकिन मैं जैसे आपको रिएक्शंस बताऊंगा वैसे आप इस थियरी के साथ में रिलेट कर सकते हैं। तो चलो देखो इसमें है कुछ नहीं, आपको अमाइड्स लेना है, ब्रोमीन लेना है और कंसंट्रेटेड KOH का सोल्यूशन लेना है। एंड आफ्टर क्या होगा, जो आपका अमाइड होगा ना बच्चा, वो आपके Amines में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Amines में कन्वर्ट हो जाएगा। चलो हम रिएक्शंस देखते हैं और इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको मैं लास्ट में बताऊंगा और उस नाम के ऊपर एमसीक्यू भी आया है बच्चा। ओके ठीक है, चलो देखते हैं कि इसका रिएक्शंस कैसे करेंगे हम लोग। तो ओके चलो सबका ध्यान यहां पे होना चाहिए बिल्कुल बोर्ड के ऊपर। ओके चलो देखो ध्यान से देखना। देखो बच्चा ये मैंने ले लिया यहाँ पे अमाइड्स ग्रुप, क्या ले लिया, एक अमाइड ग्रुप, क्लियर। अब इस बच्चा आपको इस अमाइड को ट्रीट करना है ब्रोमीन के साथ में और concentrated aqueous solution of KOH, मतलब जो KOH रहेगा एक्वस, एक मिनट, एक्वस, ठीक है, जो एक्वस सॉल्यूशन ऑफ KOH रहेगा वो काफी ज्यादा क्या रहेगा बच्चा आपका, कंसंट्रेटेड रहेगा। ठीक है, चलो अब हम देखेंगे कि इस रिएक्शंस में एक्चुअली होता क्या है, इस रिएक्शंस में एक्चुअली होता क्या है। मैं काम करता हूं, अ, इसको थोड़ा इधर से चालू करता हूं ताकि हम यहाँ पे प्रोडक्ट्स वगैरह लिख सके। ओके चलो अब अब सबका ध्यान बिल्कुल मेरे पास होना चाहिए। ओके चलो देखो इस रिएक्शंस में क्या होगा बच्चा, ध्यान से देखिएगा। ओके चलो देखो अब ये जो आपका, पहले तो देखो ये जो आपका KOH है, ये आप यहाँ पे फोर मॉलिक्यूल्स ऑफ यूज करोगे। क्यों फोर मॉलिक्यूल्स ऑफ मैं आपको बताऊंगा। ओके चलो ध्यान से देखो, पहला स्टेप क्या होगा यहाँ पे, जो आपका कार्बोनिल कंपाउंड है ना बच्चा CO, ये क्या करता है, ये इस ऑक्सीजन के साथ में मिलके CO3 बनाता है। क्या बनाता है, CO3। क्या बनाता है, CO3। तो ये कैसे बनेगा देखो, ये ये करता है काम पोटेशियम का, दैट इज K2, और ये O, ये ऑक्सी, ये कार्बन और ये ऑक्सीजन आपस में मिलके क्या बनाता है, CO3, that is K2CO3। आपने पढ़ा होगा Na2CO3, सोडियम कार्बोनेट होता है ना, आ, आ, ये वॉशिंग सोडा, तो वैसे ये बनाता है यहाँ पे K2CO3, that is potassium carbonate. ठीक है, तो मतलब आपको इतना समझ में आ गया कि ये ग्रुप यहां से निकल चुका है आपका, ये ग्रुप किसके साथ में चले गया, पोटेशियम के साथ में जाके पहला जो आपका बाय प्रोडक्ट बच्चा यहाँ पे बना रहा है वो क्या बना रहा है, K2CO3, K2CO3। इसीलिए तो मैंने बोला यहाँ पे फोर मॉलिक्यूल्स ऑफ क्या यूज होगा, KOH होगा। अब ध्यान से सुनिएगा, अब ध्यान से सुनिएगा, यहां से दो पोटेशियम जा चुका है, तो कितने पोटेशियम स्टिल रिमेनिंग है यहाँ पे, तो बच्चा दो पोटेशियम यहाँ पे स्टिल रिमेनिंग है। तो ये दो पोटेशियम इस दो Br के साथ में मिलके क्या बनाएगा बताओ, टू के बी आर। क्या बनाएगा, two K B R. Okay, and the main the main product is that कि अगर यहां से आपका कार्बोनिल कंपाउंड निकल गया तो आपका क्या बचा, ये NH2 ओनली R से कनेक्ट है, तो दैट्स व्हाई ये आपका क्या बनता है, प्राइमरी Amines. क्या बनता है बच्चा आपका, प्राइमरी Amines, क्योंकि यहां से जो C double bond O group था वो तो आपका निकल गया ना, तो that is called as what, primary amines. I think आपको सारा रिएक्शंस बिल्कुल मक्खन की तरह क्लियर हुआ रहेगा यहाँ पे। क्यों? क्योंकि देखो बच्चा बहुत इजी रिएक्शंस है। ये एक्वेस जो बेस है ये क्या करता है, यहाँ से कार्बोनिल कंपाउंड को निकालता है और बनाता है K2CO3। उसके बाद जो दो पोटेशियम स्टिल रिमेनिंग है यहाँ पे वो दो KBr के साथ में मिलकर क्या बनाता है, टू KBr। और आपको पता है अगर कार्बोनिल कंपाउंड यहां से निकल गया तो क्या बचा है, only RNH2, that is called as what, primary amine. I think आप इस रिएक्शन को इस थियरी के साथ में अब रिलेट कर पा रहे होंगे। ओके बच्चा, चलो मैं आपको फटाफट एक एग्जांपल करा के देता हूं। फटाफट क्या देता हूं, एक एग्जांपल करा के देता हूं। ओके चलो, आर के जगह पे क्या लोगे बताओ मुझे, आर के जगह पे क्या लोगे? सर इसके जगह पे मैं सी एस थ्री ले सकता हूं, और ये मैंने ले लिया अमाइड का ग्रुप। चलो इसका कॉमन नेम आप लोग बताओ मुझे, इसका कॉमन नेम क्या होगा? कई बार मैंने बताया, that is called as what, acetamide. तो क्या बन जाएगा ये, एसिटा अमाइड। ओके चलो, हॉफमैन डिग्रेडेशन रिएक्शंस में हम लोग कैटलिस्ट या फिर रिएजेंट्स क्या क्या यूज करते हैं, तो देखो यहाँ पे क्या क्या यूज करते हैं। सो हम यहाँ पे यूज करते हैं बी आर टू, और कंसंट्रेटेड KOH, और वो कैसा होना चाहिए, एक्वस होना चाहिए, अल्कोहलिक नहीं होना, अल्कोहलिक नहीं होना चाहिए, मतलब KOH जो है आपका वाटर्स में बना हुआ होना चाहिए, ठीक है। ये चीजों का बहुत ही अच्छे से याद रखिएगा आप। ओके चलो देखते क्या होगा अब यहाँ पे। तो आप कितना मॉलिक्यूल्स यहाँ पे यूज करोगे बच्चा, 4 मॉलिक्यूल्स। ये ये CO इस ऑक्सीजन के साथ में मिलकर CO3 बनाएगा और पोटेशियम उसके साथ में जुड़ जाएगा। So there is a formation of what, K2CO3, that is potassium carbonate. अगला बाय प्रोडक्ट बताओ, अगला बाय प्रोडक्ट बताओ। सो सर यहाँ पे दो के स्टिल रिमेनिंग है, बचा हुआ है, तो दो के दो बी आर के साथ में मिलके क्या बनाएगा, टू के बी आर। क्या बनाएगा, टू के बी आर। ओके आप देख लीजिएगा इसको। एंड नेक्स्ट जब यहां से बेटा कार्बोनिल ग्रुप आपका निकल गया तो क्या बचा, खाली C S three N H two ही बचा ना, लिख दूं यहां पे C S three N H two. Okay चलो इसको बोलते हैं मिथाइल, और ये हो गया आपका Amines. तो इसका जो कॉमन नेम हो जाएगा बच्चा, हो जाएगा मिथाइल Amines, ठीक है। I think सारे बच्चों को ये रिएक्शन समझा होगा। ओके क्लियर है ना, मैं आगे बढ़ू ना बच्चा, ठीक है। चलो हाँ, एक मैंने प्रॉमिस क्या से, किया था आपसे कि ये जो रिएक्शन है इसको एक और नाम से जाना जाता है। चलो देखते हैं वो ना, नाम क्या है। तो that is called as what बच्चा, देखो ये आ गया यहाँ पे, it is also known as step down reaction. तो स्टेप डाउन का मतलब ये है कि देखो यहाँ पे पहले क्या था, कुछ कार्बन एक्स्ट्रा थे, लाइक यहाँ पे दो कार्बन थे, अब क्या हो गया इसका स्टेप डाउन हो गया, मतलब ये एक कार्बन में कन्वर्ट हो गया, मतलब हो गया ना स्टेप डाउन। तो this is also called as what, step down reaction. तो हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन को इतने सारे नामों से जाना जाता है, जो कि मैंने सारा डाउट आपका क्लियर कर दिया। तो चलो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, और जो कि आप हमारा थ्योरेटिकल टॉपिक्स है, और उस थ्योरेटिकल टॉपिक्स में से बच्चा कई सारे एमसीक्यू आपके एग्जाम में आते हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि आपके 10 मार्क्स के एमसीक्यू ही आ रहे हैं। ओके चलो हम देखते हैं अपना अगला theoretical part. So that is physical properties of amines. क्या देखेंगे बच्चा, physical properties of amines. और इस physical properties of Amines में पहला टॉपिक हम लोग देखेंगे नेचर ऑफ या फिर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। तो क्या होता है ये इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस? जैसे मेरे और आपके बीच में बॉन्डिंग है, so that is called as what, intermolecular forces. So अगर एक Amines का ग्रुप, प्राइमरी Amines का ग्रुप चाहे सेकेंडरी Amines का ग्रुप अगर किसी दूसरे अमाइन से कनेक्ट होता है, so that is called as what बेटा, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस, ठीक है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। चलो हम देखते हैं एग्जांपल के थ्रू कि कैसे मैं आपको इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन समझा सकता हूं यहाँ पे। तो देखो मान लो मेरे पास ये एक Amines का ग्रुप है, ये एक क्या है मेरे पास बच्चा, Amines का ग्रुप है, ठीक है। अब ये Amines के ग्रुप में जो नाइट्रोजन होता है वो क्या होता है आपका, इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, और जो हाइड्रोजन क्या होता है वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव। क्यों? क्योंकि दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, डिफरेंस है, ठीक है। नाइट्रोजन का ज्यादा होता है इसलिए उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, और हाइड्रोजन का कम होता है इसलिए उसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज। अब, अब आया ये दूसरा मॉलिक्यूल्स, अब ये आया दूसरा मॉलिक्यूल्स, ठीक है। अब ये जो दूसरा मॉलिक्यूल्स है इसमें भी तो पॉजिटिव और नेगेटिव होगा, होगा कि नहीं होगा? देखो ये हाइड्रोजन पॉजिटिव होगा और आपको पता है कि आपका नाइट्रोजन क्या होगा, नेगेटिव होगा, डेल नेगेटिव। तो ध्यान से सुनो, जो ये नेगेटिव चार्ज है ये क्या करेगा, पॉजिटिव चार्ज वाले को अपने साइड अट्रैक्ट करके रखेगा, करके रखेगा। तो प्राइमरी Amines का एक ग्रुप प्राइमरी Amines के दूसरे मो-, ग्रुप को क्या कर रहा है, through this bond, through this bond, इसको बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड बोलते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड। तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड के हिसाब से क्या कर रहा है, इसको जोड़ के रख रहा है। तो जैसा इसके अंदर हो रहा है वैसा ये भी तो कर सकता है, वैसा ये भी तो कर सकता है। कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे, देखो ये हो गया नाइट्रोजन, ये हो गया दूसरा प्राइमरी Amines, ठीक है। अब नाइट्रोजन क्या होता है आपका, डेल नेगेटिव, तो डेल नेगेटिव क्या करेगा, इस हाइड्रोजन को यहां पे ज्वाइन करके रखेगा। उसके बाद यहां पे भी Amines ग्रुप आएंगे, ठीक है, यहां पे भी क्या आएंगे, Amines ग्रुप आएंगे, और ये हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन के साथ में जुड़ा हुआ जुड़ जाएगा। मतलब जो आपका प्राइमरी Amines है उसमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बनने की ज्यादा कैपेसिटी, क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन के पास लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन तो है, लेकिन हाइड्रोजन दो दो है। तो एक हाइड्रोजन एक अलग प्राइमरी अमीनो ग्रुप से जुड़ रहा है, दूसरा हाइड्रोजन दूसरा अलग प्राइमरी अमीनो ग्रुप से जुड़ रहा है, और लोन पेयर्स तो बाद में जुड़ेंगे ही जुड़ेंगे। मतलब intermolecular forces of attraction primary amines में ज्यादा है और टर्शरी Amines में कम है। क्यों? देखो मैं बताता हूं यहाँ पे, देखो अगर आप टर्शरी Amines का स्ट्रक्चर्स बनाते हो बेटा, देखो ये हो गया आपका टर्शरी Amines, ठीक है। अब टर्शरी Amines, ये हो गया टर्शरी अमाइंस, देखो नाइट्रोजन तीन तीन आर ग्रुप, लेकिन टर्शरी Amines में खाली एक अकेला नाइट्रोजन है, तो ये किसी एक ग्रुप के साथ में हो सकता है बॉन्ड बनाए या नहीं बनाए। क्या और भी ऐसे बहुत सारे ग्रुप इधर जुड़ सकते हैं? नहीं जुड़ सकते, क्योंकि सब आर ग्रुप है, हाइड्रोजन है ही नहीं। तो इसका मतलब हमें एक यहाँ पे क्या चीज समझ में आ गई कि जो आपका प्राइमरी Amines हो-, होता है उसके अंदर ग्रेटर हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करने की कैपेसिटी होती है। मतलब बहुत सारे उसमें अमीनो, बहुत सारे क्या तीन से चार अमीनो ग्रुप क्या हो सकते हैं, प्राइमरी अमीनो ग्रुप जुड़ सकते हैं। जैसे इस हाइड्रोजन से यहाँ पे जुड़ गया, इस हाइड्रोजन से एक प्राइमरी अमीनो ग्रुप यहाँ जुड़ गया, इस नाइट्रोजन से एक प्राइमरी अमीनो ग्रुप यहाँ पे जुड़ गया। मतलब प्राइमरी अमीनो वो greater number of intermolecular forces of attraction show करता है बॉन्ड बनाने के मामले में, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। लेकिन टर्शरी अमीनो में बॉन्ड तो बनेगा लेकिन उतना अच्छा नहीं बन पाएगा जितना प्राइमरी बना के दे रहा है। तो I think ये डाउट मैंने क्लियर कर दिया। तो चलो कुछ पॉइंट्स हम देख लेते हैं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ओके चलो एक मिनट, ओके चलो कुछ पॉइंट्स क्या मैं आपको बताने वाला हूँ, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सब। चलो पहला पॉइंट देखते हैं यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा पहला पॉइंट्स। ओके चलो पहला पॉइंट देखो, the NH bond in the primary amines is a polar because of electronegativity of nitrogen and hydrogen are different. मैंने अभी आपको क्या बताया था कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, डिफरेंस होती है, जिसकी वजह से आपका नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज होता है और हाइड्रोजन के ऊपर कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव। तो that is called as what, polar molecules. Okay second point, second point क्या है, due to because of primary and secondary amines have a intermolecular forces of attraction या बॉन्डिंग इज ग्रेटर। मैंने अभी आपको प्राइमरी amines का स्ट्रक्चर बना के दिखाया था और उसमें क्या बताया था, देखो प्राइमरी अमाइन इधर से भी जुड़ सकता है, इधर से भी जुड़ सकता है, उधर से भी जुड़ सकता है, ठीक है। तो प्राइमरी और सेकेंडरी में greater number of intermolecular forces of attraction हो सकते हैं, लेकिन टर्शरी में हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते, क्योंकि टर्शरी में तो सब जगह आर ग्रुप आ जाते हैं, हाइड्रोजन होते ही नहीं, तो नाइट्रोजन एक बॉन्ड बना लिया, फिर आर तो भाई बॉन्ड बनाएगा ही नहीं, ठीक है। आर क्या हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा? नहीं बना सकता। अगर हाइड्रोजन रहता नाइट्रोजन के पास में तो वही हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता किसी दूसरे अमीनो ग्रुप के साथ में। ओके, चलो अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट क्या है, तो देखो the tertiary amines do not have a hydrogen, hence it cannot form hydrogen bonding, but, but due to polar nature it can form intermolecular dipole dipole interaction. इसके अंदर क्या फॉर्म होता है तब? डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन फॉर्म होता है, जो उतना अच्छा नहीं होता जितना प्राइमरी और सेकेंडरी के अंदर होता है, ठीक है। चलो अब ये, ये चीज तो आपको बहुत ही ज्यादा क्लियर हो चुकी होगी। एंड लास्ट पॉइंट हम देखते हैं कि intermolecular forces of attraction is stronger in primary amines and weakest in tertiary amines. अब आपको क्लियर हो गया कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन किसमें ज्यादा रहेगा, सो प्राइमरी amines में बहुत ही अच्छा रहेगा, पर टर्शरी amines में उतना ही वीक रहेगा। क्लियर है? आगे बढ़ू नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर। चलो तो बच्चा हमारा नेक्स्ट टॉपिक है बॉइलिंग पॉइंट्स। अब ये बॉइलिंग पॉइंट्स क्या होता है, प्राइमरी amines के अंदर बॉइलिंग पॉइंट्स को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो चलो कुछ चीजें इसमें पहले देख लेते हैं। ध्यान से सुनो, जो आपका ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट्स है amines का, तो प्राइमरी amines का बॉइलिंग पॉइंट्स बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू सेकेंडरी और एज कंपेयर टू टर्सरी। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों है कि प्राइमरी amines का बॉइलिंग पॉइंट्स बच्चा बहुत ज्यादा है और टर्सरी का बॉइलिंग, बॉइलिंग पॉइंट्स क्या है, बहुत ज्यादा वीक है। देख रहे हो ऑर्डर देख ही रहे हो, प्राइमरी में बहुत ज्यादा लगा है। तो इसका आंसर पीछे वाले भी कंसेप्ट में छुपा था। ध्यान से सुनो, प्राइमरी amines क्या कर रहा है, greater number of intermolecular bonding form कर रहा है, intermolecular forces of attraction form कर रहा है। मतलब एक amines तीन तीन चार चार amines से जुड़ जा रहे हैं, और जब बहुत सारे amines आपस में जुड़ जाएंगे तो उनको बॉइल करने में उतना ज्यादा टाइम लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा। और जो टर्शरी amines है बच्चा आपका, टर्शरी amines, वो तो उतना अच्छा अदर अमीनो ग्रुप को अपने साथ जोड़ के रख पा रहे हैं क्या? नहीं रख पा रहे बच्चा। सो that's why वो जल्दी बॉइल हो जाएगा, क्योंकि उसके पास कम मॉलिक्यूल्स रहेंगे और वो हीट क्या होगा, जल्दी हो जाएगा। कम की बात नहीं है, जैसे अच्छा बॉन्डिंग ही नहीं बना पा रहा है तो हम उसको अगर थोड़ा सा भी एनर्जी देंगे तो वो और टूट जाएगा और दूर दूर चले जाएगा। लेकिन प्राइमरी amines के अंदर बॉन्डिंग अच्छा है, बॉन्डिंग अच्छा है, तो जिस चीजों में बॉन्डिंग अच्छा होती है उसको तोड़ना उतना ज्यादा क्या होता है, मुश्किल होता है बेटा, उतना ज्यादा क्या होता है, मुश्किल होता है। तो क्या हो जाएगा, प्राइमरी amines बहुत ज्यादा लेगा टाइम बॉइल होने के लिए then secondary amines then tertiary amines. ठीक है, क्लियर है, सबको समझ में आ रहा है? तो ट्रू लव्स को जल्दी ब्रेक नहीं किया जा सकता, लेकिन जो इधर घूमने फिरने वाले लव्स होते हैं उनको हम जल्दी तोड़ सकते हैं, ठीक है, जिनके अंदर अच्छे अट्रैक्शन नहीं होते, ठीक है। आई थिंक आपको ये डाउट क्लियर हो गया रहेगा। चलो अब हम अब अपना अगला कंसेप्ट देखते हैं। अगला कंसेप्ट क्या है? सॉल्युबिलिटी। अगला कंसेप्ट क्या है? सॉल्युबिलिटी। तो पहले मुझे एक चीज बताओ कि सॉल्युबिलिटी मैंने आपको कई बार बता दिया कि सॉल्युबिलिटी एक्चुअली होता क्या है। तो देखो, कोई भी चीज अगर किसी भी चीज में डिसॉल्व हो रही है तो मतलब मान लो मैं शुगर को ही वाटर में डिसॉल्व कर रहा हूं तो शुगर वाटर के साथ में क्या करता है बच्चा, बहुत ही अच्छा बॉन्ड बनाता है, या फिर वाटर शुगर के साथ में क्या करता है, बहुत ही अच्छा बॉन्ड बनाता है। तो तभी उसकी सॉल्युबिलिटी हम उस हिसाब से बता सकते हैं। क्या आपका ऑयल और वाटर में सॉल्युबल, सॉल्युबिलिटी देखते हो? नहीं देखते हो, क्योंकि ऑयल वाटर के साथ में बॉन्ड नहीं बनाता। तो वही सॉल्युबिलिटी का कंसेप्ट हम यहां पे भी अप्लाई करेंगे। अब देखो, ये आपका प्राइमरी अमाइंस है आर एन एच टू। अब ये जो प्राइमरी amines है और ये रहा आपका एच टू ओ, तो देखो ये एच टू ओ इस प्राइमरी अमाइन के साथ में यहाँ पे बॉन्ड बना रहा है और दूसरा मॉलिक्यूल ऑफ एच टू ओ यहाँ से बॉन्ड बना रहा है। मतलब प्राइमरी amines अच्छा कैपेबल है वाटर के साथ में बॉन्ड बनाने के लिए, और अगर नाइट्रोजन का एच इस ऑक्सीजन के एच के ओ के साथ में कंबाइन हो रहा है तो एच बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन के साथ में, तो this bond is called as what बच्चा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अगर यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है, इसका मतलब आपका जो amines होगा वो सॉल्युबल होगा, ठीक है। पर कैसे अमाइन सॉल्युबल होंगे, कौन से अमाइन सॉल्युबल होंगे, क्या एरोमेटिक सॉल्युबल होगा या एलिफेटिक होगा, क्या बड़ा चेन वाला सॉल्युबल होगा, क्या सब डाउट दिमाग में आ रहा होगा ना, यूं क्लियर करके दूंगा, बस आपका पूरा ध्यान मोबाइल स्क्रीन पे या मेरे ऊपर होना चाहिए। ओके, चलो एक एक cut to cut point clear करते हैं। सो पहला पॉइंट है हमारा यहाँ पे, due to their ability to form hydrogen bond with water molecules, the lower aliphatic amines are soluble in water. बेटा ये जो लोअर वर्ड है ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लोअर एलिफेटिक अमाइन। आप बोलोगे सर ये लोअर एलिफेटिक amines क्या होता है? अरे कुछ नहीं, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन वाला amines, मतलब देखो ये C S three N H two, इसको बोलते हैं लोअर। एक दो तीन कार्बन तक जाते हो ना लोअर, अगर कार्बन चेन इंक्रीज कर दोगे तो वो हायर हो जाएगा। तो देखो ये आपका amines ग्रुप है, ये वाटर के साथ में बॉन्ड बना रहा है एच टू ओ, एच टू ओ, तो दैट्स वाई जो आपका amines है बेटा वो वाटर सॉल्युबल है। लेकिन कौन से amines वाटर सॉल्युबल है? लोअर वाले amines. कौन से वाले amines? लोअर वाले अमाइन, ठीक है। चलो दूसरा पॉइंट देखते हैं। दूसरा पॉइंट क्या है? The solubility of amines decreases with increases in the molar mass. अब ये क्या बात हुई भाई, ये क्या बात हुई कि अब अभी तो आपने बोला था कि हाँ डिसॉल्व होगा, फिर दोबारा बोल रहे हो कि यार अगर मोलर मास बढ़ा दिया तो वो डिसॉल्व नहीं होगा। तो देखते हैं यहाँ पे, चलो देखो यहाँ पे अगर आपने मोलर मास बढ़ा दिया, मतलब कार्बन चेन लेंथ बढ़ा दिया amines के साथ में, तो बेटा ये हाइड्रोकार्बन है, अगर ये हाइड्रोकार्बन्स बढ़ेंगे तो वाटर हमारा क्या होता है, वाटर, अ, इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, वाटर आपका क्या है, इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, और ये कार्बन जो है ये आपके क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स इनऑर्गेनिक में डिसॉल्व करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। तो अगर आपका कार्बन चेन लेंथ और बढ़ते गया तो देख रहे हो कार्बन चेन लेंथ अगर बढ़ गया तो हाइड्रोकार्बन्स बढ़ जाएँगे, अगर हाइड्रोकार्बन्स बढ़ गए, अगर हाइड्रोकार्बन्स बढ़ गए तो फिर क्या वो वाटर में डिसॉल्व होगा? नहीं डिसॉल्व हो सकता है। ये चीज को बहुत ही अच्छे से क्लियर रखना कि अगर आपका मॉलिक्यूलर मास बढ़ता है तो सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगी बच्चा, सॉल्युबिलिटी हमारी सर डिक्रीज हो जाएगी। सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। चलो अगला पॉइंट देखते हैं, जो आपका aromatic amines and higher aliphatic amines both are insoluble in water. तो याद रखना जो आपके एरोमेटिक amines होते हैं, एनिलीन वगैरह, रिंग प्लस एनएच टू, ये सब आपके क्या होते हैं, वाटर इनसॉल्युबल होते हैं, ठीक है। एंड, एंड लास्ट में देखेंगे सॉल्युबिलिटी ऑर्डर कि कौन सा सॉल्युबल होगा और कौन सा नहीं सॉल्युबल होगा। अगर आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस में ऐसे कुछ क्वेश्चंस आ गए तो याद रखिएगा जो आपके अल्कोहल होते हैं वो हायर सॉल्युबल होते हैं, फिर amines थोड़े से लेस सॉल्युबल होते हैं, फिर अल्केन्स थोड़े से और लेस सॉल्युबल होते हैं। ये क्यों मैं बता रहा हूं, ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कैसे देखो, आपको ना तीन, अ, तीन ए बी सी डी तीन टाइप दे देंगे, लाइक एक में अल्कोहल जोड़ देंगे, एक में अमाइन जोड़ देंगे और एक में अल्केन्स मतलब कार्बन का चेन लिखेंगे, और आपको बोलेंगे ना कि arrange in a decreasing order of solubility. तो आपको पता है अल्कोहल सबसे ज्यादा सॉल्युबल है, पहले उसको रख दो, फिर amines लेस सॉल्युबल है उसको रख दो, फिर हाइड्रोकार्बन्स को रख दो, ठीक है। एंड लास्ट पॉइंट देखते हैं बेटा, यहाँ पे लास्ट पॉइंट देखते हैं कि कई, कई बार आपको बॉइलिंग पॉइंट्स भी पूछा जाता है, आपको amines दे देंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड दे देंगे, अल्केन दे देंगे, अल्कोहल दे देंगे। तो याद रखना जो कार्बोक्सिलिक एसिड होता है बेटा वो उसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है। बताया था कार-, जब मैं अल्डिहाइड्स, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड पढ़ा रहा था तो उस टाइम बताया था कि जो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड होता है बच्चा उसका बॉइलिंग पॉइंट्स बहुत ज्यादा होता है as compare to alcohol, as compare to amines, as compare to alkane, ठीक है ना, क्लियर है ना? कट टू कट बच्चों को डाउट क्लियर होना चाहिए। ओके चलो मैं आगे बढ़ता हूं अपने नेक्स्ट लेवल कंसेप्ट की तरफ और बहुत ही मजेदार से उस कंसेप्ट को भी क्या करते हैं, रीड आउट करते हैं या पढ़ते हैं या समझते हैं। ओके चलो देखो यहाँ पे अगला टॉपिक है हमारा basicity of amines. अब ये सब महाभारत पढ़ लिया और ये भाई अभी आ रहे हैं basicity of amines. भाई amines बेसिक होता है, क्यों बेसिक होता है? ओके क्यों बेसिक होता है amines, ध्यान से सुनो। अगर मैं आर एन एच टू की बात करूं तो नाइट्रोजन के पास बच्चा लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन जो नाइट्रोजन के पास है ये डोनेट किए जाते हैं। क्या किए जाते हैं? डोनेट किए जाते हैं। और बेटा अगर यही lone pairs of electron donate होगा, सो दैट्स वाई ये क्या है, एक बेसिक। बेस क्या करते हैं, अपने लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करते हैं। हालाँकि बेस की दो तीन प्रॉपर्टीज होती हैं, लाइक, uh, लॉरी ने अलग दिया था, लुईस कंसेप्ट अलग है। तो हम एक काम करते हैं, सारा कंसेप्ट यहाँ पे पढ़ के ये चीजें पहले क्लियर कर लेते हैं। चलो आज का हमारा पहला या फिर हमारा अभी का जो टॉपिक है वो है हमारा basicity of amines, और हम इसमें पहला टॉपिक देखेंगे कि basic natures of amines due to presence of lone pairs of electron on the nitrogen atom.
तो नाइट्रोजन एटम्स के ऊपर बच्चा जो lone pairs of electron present होता है उसी के वजह से जो हमारा amines होता है वो बेसिक इन नेचर होता है, क्योंकि बेसिक की जो प्रॉपर्टी होती है कि it's can donate a lone pairs of electrons. ठीक है, चलो अब, अब हम कुछ थियरी देख लेते हैं। तो पहला हमारा थियरी है, अ, according to Lewis theory, according to Lewis theory of amines, according to Lewis theory of what, amine. तो Lu-, Lewis theory of amines के हिसाब से क्या है, ये रिएक्शन से हमें ज्यादा समझेगा। ओके, मैं एक रिएक्शन ले भी रहा हूं यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा आप लोग। अ, लाइक मेरे पास है एम ई थ्री टाइम्स और यहाँ पे, अ, नाइट्रोजन है। लाइक ये मिथाइल के ना, एम ई मतलब होता है मिथाइल, मिथाइल के तीन ग्रुप्स हैं, और इसका मैं रिएक्शंस कराऊंगा बी एफ फोर के साथ में, बी एफ थ्री, एक मिनट, बी एफ फोर नहीं बनेगा, बी एफ थ्री। अब बेटा ये जो बी एफ थ्री है ना, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। कैसे पता चला मुझे? मैं भगवान थोड़ी ना हूं, देखो मुझे कैसे पता चला। अब जो ये बोरॉन है, इसके पास क्या है, तीन एफ ग्रुप है। तीन एफ ग्रुप मतलब बोरॉन का ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए, पर यहाँ पे ऑक्टेट कंप्लीट है क्या नहीं? देखो दो, एक बॉन्ड पे दो लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, दो दो चार दो छह, मतलब इसके पास छह ही इलेक्ट्रॉन है। दैट्स वाई इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन है नहीं, मतलब इसको दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी। दैट्स वाई इसके पास क्या है, इलेक्ट्रॉनों की डेफिशिएंसी है। तो अब ये क्या करेगा, तो देखो इसके बाजू में बैठा है ये नाइट्रोजन। ये नाइट्रोजन क्या करेगा, अपने लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट करेगा, इसके साथ बॉन्ड बनाएगा और इसका ऑक्टेट पूरा करवाएगा। यही तो है basicity of amines, क्योंकि नाइट्रोजन यहाँ पे क्या कर रहा है, अपने लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है। किसको डोनेट कर रहा है, इस बोरॉन को। और यहाँ पे क्या बना के दे रहा है इसको, देखो यहाँ पे क्या इसको बना के दे रहा है, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना इस, इस रिएक्शंस को। ओके चलो, एमी थ्री टाइम, ये नाइट्रोजन, नाइट्रोजन अपने लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन इस बोरॉन को डोनेट कर रहा है, ठीक है। तो बोरॉन नाइट्रोजन, नाइट्रोजन आपका क्या हो जाएगा पॉजिटिव, और बोरॉन आपका क्या हो जाएगा नेगेटिव, ठीक है। So this is the Lewis concept, जहां पे नाइट्रोजन या फिर बेसिक ग्रुप या फिर बेसिसिटी ग्रुप या फिर नाइट्रोजन अपने लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, डोनेट कर रहा है। तो donation of lone pairs of electron is called as what, Lewis theory, Lewis theory of amines, ठीक है। क्लियर है बच्चा, ओके ना। अब नेक्स्ट देखते हैं कि according to Lowry Bronsted theory, ठीक है, अकॉर्डिंग टू व्हाट बच्चा, लोरी ब्रॉन्स्टेड थियरी। तो लोरी ब्रॉन्स्टेड थियरी के हिसाब से क्या होता है कि जो बेस होता है ना, बेस नाइट्रोजन आपका बेस है, वो ना प्रोटॉन को एक्सेप्ट भी कर सकता है। न-, नहीं समझ में आ रहा है ना, रुको मैं एक एग्जांपल लेता हूं, ध्यान से सुनो। मैंने कुछ इस तरीके का एग्जांपल लिया, मैंने कुछ इस तरीके का एग्जांपल लिया, ये नाइट्रोजन के तीन बॉन्ड और ये हुए इसके लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, और मैंने यहाँ पे ऐड किया एच टू ओ, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे एच टू ओ ऐड करोगे तो ये रिवर्सिबल कंडीशन में जाता है, और एच टू ओ मुझे बताओ कैसे ब्रेक होगा बच्चा, तो सर, अ, ये सबको पता है, ये H प्लस में ब्रेक होगा और ये OH माइनस में ब्रेक होगा। अब ये according to Lowry Bronsted theory जो बेस है ना, बेस उसके पास लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन है और H प्लस में, तो ये लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन इस H प्लस को, ये नाइट्रोजन इस H प्लस को क्या कर सकता है, खींच सकता है अपने साइड, ठीक है। तो जैसे ये इसको अपने साइड खींचेगा जैसे ही इसको क्या करेगा, अपने साइड खींचेगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये नाइट्रोजन चार हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा और आपका ये OH यहां से क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। तो इस केस में हमें पता चल रहा है कि नाइट्रोजन जो है वो प्रोटॉनों को क्या कर रहा है, एब्स्ट्रैक्ट कर रहा है, खींच रहा है। That is the concept of what, that is the concept of what, Lowry Bronsted theory, जहां पे लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर नाइट्रोजन जो बेसिक ग्रुप होते हैं वो प्रोटॉनों को क्या करते हैं, खींचते हैं। प्रोटॉनों को क्या करते हैं, खींचते हैं। डोनेशन वाला लुईस थियरी है, ठीक है, डोनेट करते हैं। ओके, सबको समझ में आ रहा है ना, ठीक है ना। ओके, अब ये बेस है, ये बेस है, और बेस अगर कभी भी एसिड को खींच ले तो ये बनाता है कॉन्जुगेटेड एसिड। क्या बनाता है, कॉन्जुगेटेड एसिड। ये वर्ड याद रखना, कंजुगेटेड एसिड कहीं भी आया तो यार ये कंजुगेटेड एसिड क्या होता है मुझे पता नहीं चल रहा है। तो कभी भी बेस अगर प्रोटॉनों को खींच ले, बेस अगर प्रोटॉनों को खींच ले, अगर उसके साथ में वो ज्वाइन हो जाए, तो जो भी बनता है बेस से उसको बोलते कंजुगेटेड एसिड्स। क्या बोलते बच्चा उसको, कंजुगेटेड एसिड, ठीक है ना। ओके चलो, अब मैं एक चार्ट आपको दिखाता हूं। उस चार्ट में बस कुछ चीजें लिखी गई। मैंने आपको ये बहुत पहले बता दिया था कि अगर आपका पीकेए, क्या बताया था आपको बताओ, अगर आपका पीकेए चाहे पीकेबी वैल्यू अगर इंक्रीज होती है तो ये एसिडिटी को दिखाता है, ये बी फॉर बेसिसिटी को दिखाता है। तो अगर ये वैल्यू इंक्रीज होती है तो वो कंपाउंड उतना लीस्ट एसिडिक या बेसिक होगा। मतलब एक चीज आपको क्लियर हो गया कि अगर पीकेबी, पीकेबी मतलब बेसिक के लिए बता रहा हूं, पीकेबी वैल्यू अगर बढ़ेगी तो वो कंपाउंड उतना कम बेसिक कहलाएगा या फिर उतना कम बेसिक बोला जाएगा, ठीक है। If pKb value increases the compound is less basic in nature, if pKb value decreases the compound is more basic in nature. चलो देख लेते कुछ चार्ट। अब यहां पे देखो, बताओ किसका पीकेबी वैल्यू बहुत ही कम है, किसका बहुत ही कम है बताओ। तो आ, सर ये जो सेकेंडरी amines है ना, सेकेंडरी amines, इसका पीकेए वैल्यू मुझे बहुत ज्यादा कम दिख रहा है। तो जो आपके सेकेंडरी amines होते हैं बच्चा, वो बहुत ज्यादा बेसिक इन नेचर्स होते हैं, और as compare to what your primary, as compare to what your tertiary and as compare to what your aromatics compound. और एक चीज तो और, कभी अगर एरोमेटिक्स आ गया और प्राइमरी आ गया, सेकेंडरी आ गया, टर्शरी आ गया, तो एरोमेटिक्स को तो सबसे लास्ट में ही रखने का। एरोमेटिक्स का देख लो पीकेबी वैल्यू बहुत ज्यादा है, अगर इसका पीकेबी वैल्यू बहुत ज्यादा है तो ये कंपाउंड उतना ज्यादा क्या हो जाएगा बेटा, उतना ज्यादा ये सॉरी, अगर पीकेए वैल्यू इसका बहुत ज्यादा है तो ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, उतना लीस्ट बेसिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उतना लीस्ट। जिसका पीकेबी वैल्यू बहुत ही कम है वो कंपाउंड उतना अच्छा बेसिक नेचर दिखाता है। ओके ठीक है ना बच्चा, चलो सो चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, that is basic strength of aliphatics amines. कि जो हमारे एलिफेटिक्स amines होते हैं, जो चेन वाले amines होते हैं, वो कौन सबसे अच्छा बेसिक होता है और कौन सबसे लीस्ट बेसिक होता है। तो अब अभी हम लोगों ने चार्ट में क्या देख कर आए, क्या देख कर, अभी हम लोगों ने चार्ट में क्या देख कर आए कि order of.
Order of pKb value क्या दिख रहा है बताओ? चार्ट में अभी आपने क्या वैल्यू देखा कि आपका जो प्राइमरी amines होता है उसका पीकेबी वैल्यू क्या होता है, बहुत ही, मतलब पहले मैं सेकेंडरी से चालू करता हूं। देखो जो आपका सेकेंडरी amines होता है, जो आपका सेकेंडरी amines होता है उसका पीकेबी वैल्यू क्या होता है, बहुत कम होता है। एक मिनट, क्या होता है, बहुत ज्यादा कम होता है, ठीक है। As compare to what, as compare to what your tertiary amines और as compare to what your primary amines, ठीक है। मतलब आपको एक चीज क्या समझ में आ रही है कि order of pKb value secondary amines का बहुत ही कम है, लगा दिया ना देखो। तो बेसिसिटी ऑर्डर क्या हो जाएगा, ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी बताओ, order of, order of basicity, order of basicity क्या हो जाएगा। तो मुझे इतना पता है कि अगर पीकेबी वैल्यू बहुत ही, अ, ज्यादा कम है, बहुत ही कम है, तो वो कंपाउंड क्या होगा, उतना अच्छा बेसिक होगा। तो मैं इस ऑर्डर को ऐसे लिख सकता हूं क्या, इस ऑर्डर को ऐसे लिख सकता हूं आर टू एन एच, इसके साइड बड़े का साइन लगा सकता हूं, बिगर का, एंड, uh, यहां पे क्या हो जाएगा, इस तरीके का ग्रुप। ओके चलो, और यहां पे मैं लगा देता हूं टर्शरी amines. क्लियर। तो जो ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी है वो इस तरीके का, और ये बच्चा one of the most important question है आपके एमएससीटी नीट वगैरह के, और एमएससीटी और हमारे जो महाराष्ट्र बोर्ड के जो भी आते हैं, स्टेट बोर्ड में भी जो आते हैं, वो सबके ये one of the most important question है। ठीक है, आपको कई बार पूछा गया कि बेसिसिटी ऑर्डर ऑफ amines, तो याद रखना जो आपका सेकेंडरी amines होता है बच्चा वो बहुत ज्यादा बेसिक होता है as compare to what, as compare to your, uh, primary amines and as compare to what tertiary amines. तो भाई ये बोला किसने कि भाई सेकेंडरी वाला बहुत ज्यादा बेसिक, इसको भाई रट लेना, ये आता है आपके एग्जाम में, झूठ नहीं बोल रहा हूं। ओके चलो, अब ये कौन बताया कि भाई सेकेंडरी वाला बहुत ज्यादा बेसिक होता है और, अ, प्राइमरी और टर्शरी बहुत ही कम बेसिक होते हैं, ये किसने बताया? तो ये पीके वैल्यू से पता चला, लेकिन इसके अंदर कुछ तो कंसेप्ट होगा। तो इसको दो तरीके के कंसेप्ट में बताया गया और दोनों तरीके का कंसेप्ट हम अभी देखने वाले हैं। दोनों तरीके का कंसेप्ट हम अभी क्या करने वाले हैं, देखने वाले हैं। तो चलो फटाफट ये दोनों तरीकों के कंसेप्ट को क्लियर करते हैं। पहला है influence of electronic influence of plus I effects. पहला क्या है, influence of plus I effect. अब ध्यान से सुनो, जो आपका कंजुगेटेड एसिड्स बनता है, बेस कभी भी एसिड को अगर एब्स्ट्रैक्ट कर ले, H प्लस आयन को एब्स्ट्रैक्ट कर ले, तो जो आपका कंजुगेटेड एसिड्स बनता है वही आपको बताता है कि ये चीजें क्या है, कितनी ज्यादा स्टेबल है या फिर कितना अच्छा बेस है। जैसे आपका, अगर मैं आपको कंजुगेटेड एसिड्स बना के दिखाऊं तो कैसा होगा कंजुगेटेड एसिड। चलो प्राइमरी का एक बना के दिखाता हूं। ये आपका हो गया फर्स्ट कंजुगेटेड एसिड, देखो H प्लस आया और इसके लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉनों को ले लिया, तो that is nitrogen is plus. ये हो गया आपका सेकेंड कंजुगेटेड एसिड्स, ठीक है, और ये हो गया आपका थर्ड कंजुगेटेड एसिड्स।
ठीक है, चल तो बताओ कौन सा कंजुगेटेड एसिड सबसे ज्यादा स्टेबल है, कौन सा कंजुगेटेड एसिड सबसे ज्यादा स्टेबल है? तो भाई नाइट्रोजन यहाँ पे प्लस हो रहा है, और नाइट्रोजन अगर प्लस हो रहा है, अगर कोई उसको इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाले ग्रुप मिल जाए तो उसका पॉजिटिव चार्ज हट जाएगा और वो स्टेबल हो जाएगा। तो देखते हैं, देखो ये जो आपका प्राइमरी amines में जो आर ग्रुप होता है बच्चा, जो प्राइमरी amines में जो आपका आर ग्रुप होता है alkyl group, that is a electron donating group, electron donating group, ठीक है, डोनेटिंग ग्रुप, जो कि क्या शो करता है, प्लस आई इफेक्ट। क्या शो करता है, प्लस आई इफेक्ट। अगर बच्चा ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, नाइट्रोजन के पॉजिटिव चार्ज को वेनिश करने की कोशिश करेगा, हटाने की कोशिश करेगा, तो यहाँ पे एक ही आर ग्रुप है, दैट्स वाई ये थोड़ा सा डोनेट करेगा। लेकिन सेकेंडरी में देखो दो दो आर ग्रुप लगे हुए हैं, तो ये बहुत ही तगड़ा डोनेट करेगा और उसको हटाने की कोशिश करेगा। तो भैया यहाँ पे भी देख लो, यहाँ पे तीन तीन आर ग्रुप लगे हुए हैं, तो ये और अच्छे से डोनेट करेगा और इस नाइट्रोजन के पॉजिटिव चार्ज को वेनिश कर देगा, हटा देगा। अगर ये बहुत ही अच्छे से डोनेट करता है और इसकी पॉजिटिव चार्ज को हटा देता है, तो सबसे ज्यादा influence of plus I effects किसमें शो हो रहा है, तो सबसे ज्यादा हमें influence of plus I effects बच्चा इसमें शो हो रहा है। तो that's why according to influence of plus I effects सबसे ज्यादा बेसिक कौन है, ये, ये जो टर्ट ग्रुप है, टर्ट amines सबसे अच्छा बेसिक है। तो भाई टर्सरी को ही बोलना चाहिए था ना, नहीं, एक ही फैक्टर्स नहीं है basicity of amines को बताने के लिए। तो पहला मैंने आपको बताया इन्फ्लुएंस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स, जहां पे, जहां पे जो आपके amines होते हैं बच्चा, जो आपके amines होते हैं वो H प्लस के साथ में रिएक्शंस करके एक कंजुगेटेड एसिड बनाते हैं। क्या बनाते हैं, कंजुगेटेड एसिड बनाते हैं। अब इस कंजुगेटेड एसिड ये आर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसके प्लस चार्ज को कितना अच्छे से मैनेज करता है। आर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, एक आर है तो थोड़ा सा डोनेट करेगा और तीन तीन आर है तो बहुत ही अच्छे से डोनेट करेगा और उसका जो कंजुगेटेड एसिड होगा वो स्टेबल हो जाएगा। दैट्स वाई ये tertiary amines in the case of influence of plus I effect बहुत ज्यादा बेसिक है। ठीक है यार, तो आपने टर्सरी को क्यों नहीं टिक मार्क किया, आपने सेकेंडरी क्यों बोला पहले वाले में बेसिसिटी ऑर्डर में। तो देखो अब दूसरा फैक्टर आएगा सॉल्वेशन इफेक्ट्स। दूसरा फैक्टर क्या आएगा, influence of solvation इफेक्ट। तो ये सॉल्वेशन इफेक्ट्स क्या है, सॉल्वेशन इफेक्ट क्या है, तो देखो सॉल्वेशन इफेक्ट मतलब क्या होता है, अगर कोई आपका ग्रुप है, अगर वो वाटर में, वाटर के साथ में बॉन्ड बना रहा है तो कितना नंबर ऑफ बॉन्ड बना रहा है उसी को सॉल्वेशन बोलते हैं। जैसे ध्यान से सुनो, आपको नहीं समझा होगा तो ध्यान से सुनो, क्लियर, यहाँ पे ध्यान से सुनो। जैसे आप प्राइमरी amines लेते हो बच्चा, प्राइमरी amines, अगर आप प्राइमरी amines लेते हो, प्राइमरी amines का कंजुगेटेड एसिड लेते हो, तो देखो यहाँ पे बहुत सारे एच है, तो ये एच टू आया, ठीक है, एक मिनट में पेन चेंज कर लेता हूं, एच टू आया, ये दूसरा H2O आया, ये तीसरा H2O आया, तीन तीन H2O आए, और इसका पॉजिटिव चार्ज बॉन्ड बना रहा है इसके नेगेटिव चार्ज के साथ में, ठीक है। इसका पॉजिटिव चार्ज H का बॉन्ड बना रहा है O के नेगेटिव चार्ज के साथ में, इसका पॉजिटिव चार्ज बॉन्ड बना रहा है O के नेगेटिव चार्ज में। तो for primary amines, primary amines में सॉल्वेशन अच्छा देखने के लिए मिल रहा है। सॉल्वेशन मतलब ये कि कितना वाटर मॉलिक्यूल जाके किसी ग्रुप को जोड़ के रख रहा है या बॉन्ड बना के रख रहा है। तो प्राइमरी amines में सॉल्वेशन बहुत ही अच्छा हो रहा है। और मैं अगर टर्शरी की बात करूं, टर्शरी amines की बात करूं, टर्शरी amines के कंजुगेटेड एसिड्स की बात करूं बच्चा, तो यहां पे देखते क्या होता है। ओके चलो यहां पे देखते क्या होता है। यहां पे ओनली एक एच है, दैट्स वाई एक ही ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल्स आएगा यहां पे, एक ही ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल्स यहां पे आएगा, H पॉजिटिव O नेगेटिव, और इन दोनों के बीच में क्या बनेगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनेगी, ठीक है। इसका मतलब मुझे यह समझ में आ रहा है कि जो प्राइमरी amines है उसके अंदर बहुत ही अच्छा सॉल्वेशन है, फिर सेकेंडरी में थोड़ा कम होगा और टर्शरी में बच्चा और कम होगा। तो सॉल्वेशन के हिसाब से, सॉल्वेशन के हिसाब से जो सबसे अच्छा बेसिक प्रॉपर्टी शो कर रहा है वो प्राइमरी शो कर रहा है, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद टर्शरी। तो भाई ये क्या दुविधा हुई, लेकिन आपने तो प्राइमरी को भी नहीं बताया, आपने सेकेंडरी बताया, ठीक है। सॉल्वेशन सबको समझाना क्या है, सॉल्वेशन में तो वही बच्चा कि जो वाटर का मॉलिक्यूल्स है वो कितने लोगों से बॉन्ड बना रहा है। तो यहाँ पे देख रहे हो एक दो तीन लोगों से बॉन्ड बना रहा है, और फॉर टर्शरी केस में एक ही लोगों से वाटर का मॉलिक्यूल्स बॉन्ड बना रहा है, मतलब एक ही एच अवेलेबल ही रहेगा वहां पे। इतना डाउट क्लियर है सबको? चलो, तो सॉल्वेशन के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू सॉल्वेशन के हिसाब से प्राइमरी सबसे ज्यादा बेसिक है, लेकिन according to influence of plus I effect के हिसाब से टर्सरी सबसे ज्यादा बेसिक है। तो amines को लेके इतना कंफ्यूजन क्यों है? तो ये बनाया गया अगला टॉपिक है हमारा, अगला टॉपिक है कंबाइन इन्फ्लुएंस। अब कंबाइन इन्फ्लुएंस में देखो क्या दिखाया गया है कंबाइन इन्फ्लुएंस में कि सॉल्वेशन के हिसाब से जो तुम्हारा प्राइमरी होता है वो सबसे ज्यादा बेसिक होता है, और प्लस आई इफेक्ट के हिसाब से जो आपका टर्शरी होता है सबसे ज्यादा बेसिक होता है। तो दोनों का जब सबका एवरेज आउट करते हैं, या फिर एक मैं एक वर्ड यूज कर रहा हूं, जब एवरेज आउट करते हैं तो उसमें यह निकल के आता है कि भाई सेकेंडरी तो बीच में आ रहा है, तो इसके लिए जो आपका, जो आपका सेकेंडरी amines रहेगा बच्चा कहां गया, हाँ अ, एक मिनट, जो आपका सेकेंडरी amines रहेगा कहां गया, एक मिनट, हाँ, जो आपका सेकेंडरी amines रहेगा वो सबसे अच्छा बेसिक होगा। लास्ट में क्या कंक्लूजन लगाया गया कि जो आपका सेकेंडरी amines रहेगा वो क्या रहेगा, आपका सबसे ज्यादा बेसिक रहेगा, ठीक है। कंबाइन मतलब दोनों को एवरेज आउट किया गया और उसमें ये पता किया गया। ओके क्लियर है? तो अब सबको पता चल गया है कि जो हमारा सेकेंडरी amines है, सेकेंडरी amines है वो सबसे ज्यादा क्या है, सबसे अच्छा या फिर सबसे ज्यादा बेसिक्स कंपाउंड है अमीनो के केस में। ओके क्लियर है सबको? ठीक है, ये कंबाइन का डायग्राम था, सॉल्वेशन में क्या होता था, और सॉल्वेशन में क्या होता था और प्लस आई इफेक्ट में क्या होता था, ठीक है। चलो अब ये भी डाउट मैंने सबको क्लियर कर दिया। तो one of the most important और best MCQ questions for your NEET हो या फिर, अ, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है कि basicity of amines में सबसे ज्यादा बेसिक कौन होता है, तो याद रहेगा सबको सबसे ज्यादा बेसिक कौन होता है, तो आपका जो सेकेंडरी amines होता है बच्चा सबसे ज्यादा बेसिक होता है। लेकिन अगर आपको सॉल्वेशन के हिसाब से पूछा तो किसको टिक करोगे सबसे ज्यादा basic? Primary, then secondary, then tertiary. लेकिन अगर आपको पूछा नहीं influence of plus I effect के हिसाब से बताओ किसको सबसे ज्यादा बेसिक बोलूं, किसको बोलोगे? टर्शरी amines को बोलोगे ना, टर्शरी amines को। सो बच्चों मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को एक से दो बार रिवाइज जरूर करें ताकि ये सारा कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाए। तो बच्चों कैसा लग रहा है आपको ये वीडियोस, प्लीज आपका एक फीडबैक इस कमेंट बॉक्स में नीडेड है। So thank you for watching this video and please do subscribe A to Z practicals. Thank you.